नमस्कार, मैं हूं नेहा वर्मा। छत्तीसगढ़ के इस खास बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। छत्तीसगढ़ के इस खास बुलेटिन में आज छत्तीसगढ़ से जुड़ी 10 घटनाएं सामने आई हैं, जिसमें नशे में धुत जवान ने अस्पताल में कार्यरत महिला कर्मी के साथ दुर्व्यवहार किया। नारायणपुर जिले में करुणा फाउंडेशन सभी लोगों के लिए एक मददगार साबित हुई। कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए पुलिस अधिकारियों ने निकाली बाइक रैली। इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय में कुलपति ममता चंद्राकर ने किया पदभार ग्रहण। दुर्ग भिलाई-निगम ने दो स्थानों पर शिविर लगाकर व्यापारियों का करवाया कोरोना टेस्ट। बार्डर के चेकपोस्ट पहुंचे कलेक्टर-एसपी, तैनात जवानों को कहा सख्ती से प्रतिबंधित करें आवाजाही। लॉकडाउन का उल्लंघन करने पर मेडिकल संचालक पर कार्रवाई, वसूला दस हजार रुपये जुर्माना। रोप लाइट से जगमगाने लगा सुपेला चौक का वॉच टॉवर, रात में दिखने लगा आकर्षक। ग्राम पंचायत हरिगवा के ग्रामीण मूलभूत सुविधाओं से वंचित। लॉकडाउन को सफल बनाने के लिए प्रशासन ने झोंकी ताकत। तो चलिए अब आपको बताते हैं छत्तीसगढ़ से जुड़ी सभी खबरें विस्तार से। छत्तीसगढ़ के कांकेर चारामा विकासखंड के क्वारंटाइन सेंटर में रहने वाले एक जवान को जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद कोविड अस्पताल कांकेर में उपचार के लिए लाया गया। इस दौरान शराब के नशे में धुत जवान ने महिला कर्मचारी के साथ गाली गलौज करते हुए दुर्व्यवहार किया। महिला कर्मचारी ने मामले की शिकायत सीएमओ से करते हुए बताया कि ग्राम पंचायत कुरुभाट के क्वारंटाइन सेंटर में रहने वाले जवान अजय कुमार कल्लो की कोरोना जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद उसे संजीवनी एम्बुलेंस के कर्मचारी चालक प्रमोद सिंह व एक महिला कर्मचारी उपचार के लिए अस्पताल लेकर आए। इस दौरान शराब के नशे में धुत जवान एम्बुलेंस से नीचे नहीं उतर पा रहा था, जिसकी शुगर लेवल की जांच करने के लिए महिला कर्मचारी नशे में धुत जवान के पास पहुंची तो उसके साथ छेड़खानी का प्रयास किया और पीपीई किट को तोड़कर हाथापाई भी की, जिसके बाद किसी तरह उसे अस्पताल के अंदर लाया गया, जहां पर अस्पताल के अन्य कर्मचारियों के साथ गाली गलौज करते हुए उसे मारपीट करने के लिए दौड़ाया गया। यहां आपको बताते चले कि कर्मचारियों ने जवान के खिलाफ कड़ी कार्यवाही की मांग करते हुए सीएमएचओ से शिकायत भी की है। नारायणपुर से संवाददाता गेंदलाल मरकाम की रिपोर्ट। अब चलते हैं छत्तीसगढ़ की अगली खबर की ओर। छत्तीसगढ़ के नारायणपुर जिले में कोरोना के इस कठिन समय में लोगों के बीच में सहायता पहुंचाने के लिए एक संस्था लगातार काम कर रही है। यह फाउंडेशन के नाम से जानी जाती है। यह संस्था करुणा फाउंडेशन है।
इस संस्था के मार्गदर्शन नारायणपुर पुलिस अधीक्षक मोहित गर्ग एवं नारायणपुर पुलिस विभाग से आरआई दीपक साव है। इस संस्था के प्रत्येक सदस्य कोरोना के इस कठिन समय में लोगों को राशन पहुंचाने, कोरोना से बचने के उपाय बताने, मास्क का वितरण, डिस्टेंस बनाने के लिए लोगों को समझाने का काम लगातार कर रहे हैं। आज नारायणपुर जिले में ब्लड डोनेट करने वालों को करुणा फाउंडेशन के द्वारा प्रशस्ति पत्र भी दिया गया, जिससे ब्लड डोनेट करने वालों में ब्लड डोनेट के प्रति एक उत्साह जगाने का काम करुणा फाउंडेशन के सदस्य कर रहे हैं। नारायणपुर से संवाददाता गेंदलाल मरकाम की रिपोर्ट। अब अगली खबर की ओर रुख करते हैं। अगली खबर है छत्तीसगढ़ के दुर्ग भिलाई से। छत्तीसगढ़ के दुर्ग भिलाई के विभिन्न मोहल्ले में पुलिस अधिकारियों द्वारा बाइक रैली निकालकर कोविड 19 संक्रमण से आम नागरिकों को बचाने की अपील की गई। आपको बता दें कि दुर्ग भिलाई के पुलिस अधीक्षक प्रशांत ठाकुर एवं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक रोहित कुमार झा के निर्देश पर यह बाइक रैली निकाली गई है। इस दौरान लॉकडाउन के निर्देशों का पालन करने की हिदायत भी दी गई। बाइक रैली दुर्ग पुलिस अधीक्षक कार्यालय से प्रारंभ होकर इंदिरा मार्केट, आपापुरा, शनिचरी बाजार, गंजपारा आदि स्थानों से गुजरी। बाइक रैली में नगर पुलिस अधीक्षक विवेक शुक्ला, नगर पुलिस अधीक्षक अजीत यादव, उप पुलिस अधीक्षक गरजीत सिंह एवं निशांत पाठक, जीवेश तिवारी आदि उपस्थित थे। दुर्ग भिलाई से राजेंद्र गाड़े व धनंजय वर्मा की संयुक्त रिपोर्ट। अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अगली खबर इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय खैरागढ़ में नवनियुक्त कुलपति ममता चंद्राकर ने अपना पदभार ग्रहण कर लिया है। आपको बता दें कि विश्वविद्यालय की कुलाधिपति व राज्यपाल अनुसुईया उइके के द्वारा ममता चंद्राकर की कुलपति के पद पर नियुक्ति के बाद ममता चंद्राकर ने पदभार ग्रहण किया है। आज खैरागढ़ पहुंचने पर नवनियुक्त ममता चंद्राकर का जोरदार स्वागत भी किया गया, जिसके पश्चात विश्वविद्यालय के कैंपस टू में पूर्व कुलपति द्वारा उनको पदभार ग्रहण करवाया गया। विश्वविद्यालय के विश्राम गृह में पत्रकार वार्ता में उन्होंने सबसे पहले कुलाधिपति व राज्यपाल अनुसुईया उइके का आभार जताते हुए कहा कि इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय के लिए बेहतर कार्य करने का प्रयास करेगी। आगे उन्होंने कहा कि एक कलाकार होने की वजह से वो कलाकार के सामने आने वाली दिक्कतों और परेशानियों को भलीभांति जानती है, इसीलिए छात्रों के हित में बेहतर कार्य करने का प्रयास करेंगी। उनके पदभार ग्रहण करने के बाद खैरागढ़ क्षेत्र के लोगों में खासा उत्साह है। इस दौरान विश्वविद्यालय के पदाधिकारी, खैरागढ़ के गणमान्य नागरिक, पत्रकारगण मौजूद रहे। छत्तीसगढ़ से स्टेट हेड प्रणय अग्रवाल की रिपोर्ट।
कि राजा साहब, रानी साहब का जो सपना था कि यहाँ से जो पढ़ के लिखे और विदेश विदेश में नाम हो और वो कहे कि मैं यहाँ से पढ़ा हूँ इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय का, वो नाम आए, ये मैटर करता हूँ।
हाँ ये बात है मेरी छूट रही थी।
रानी साहिबा का भी सपना था और राजा साहब का भी ये सपना रहा है। मैंने जहाँ तक पढ़ा है कि वो खैरागढ़ के विद्यार्थियों को एक कलाकार के रूप में देखना चाह रहे थे और वो उनके सपनों को मैं यदि साकार करता हूँ तो मेरा ये जीवन धन्य हो जाएगा।
पूछना आज आयाम छुअत है वो आपके राहत में वो आगे बढ़ी और सब प्रेस वाले की तरफ से आप मन आप लगा मैंने अशेष शुभकामना है भाई ये पद के लिए।
मैं सबला नमस्कार करता हूँ और सबका शुक्रिया अदा करता हूँ, सबला धन्यवाद देता हूँ कि और सबसे पहले तो मैं प्रेस के माध्यम से राज्यपाल महोदय सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहूँ कि मोला वो ये योग्य समझें कि मैं यहाँ के काम कर सकत हूँ और मोर चयन करें, ओकर लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। राज्य शासन ला भी मैं धन्यवाद देना चाहूँ कि मोला उन उनकर तरफ से भी मोला हरा झंडी मिली था और ये पद पर मोला चयनित करेंगे। और दूसरा मैं ये कहना चाहूँ कि पूरा छत्तीसगढ़ का हूँ जेकर मया दुलार मोर मिले है और वही मया दुलार है जिन मोला आज यहाँ तक लाए हैं।
आज अपन पद यहाँ संभाल रहे संगीत विश्वविद्यालय आपके लिए भी नया नो है, कला और संगीत से ही सीधा सीधा संबंध है, तो ऐसे अपन कुछ लक्ष्य बना के आज पदभार ग्रहण करे होंगे।
निश्चित रूप से लक्ष्य तो है। सबसे पहले तो लक्ष्य ये है कि जो पेंडिंग वर्क है वो मैं पूर्ण करना चाहूँ। बहुत अपेक्षा, बहुत जो विलम्ब हो चुके हैं वो काम पूर्ण करना चाहूँ।
अब कोरोना से जुड़ी अगली खबर की ओर चलते हैं। अगली खबर है भिलाई से, जहां हारेगा कोरोना तो जीतेगा भिलाई। इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए छत्तीसगढ़ के दुर्ग भिलाई के निगम प्रशासन ने मुहिम छेड़ी हुई है। मुहिम के तहत दुर्ग भिलाई के भीड़ वाले इलाके जैसे बाजार, मार्केट, सब्जी मंडी, फल मंडी में शिविर लगाकर अधिक से अधिक लोगों का कोरोना जांच कराने का निर्णय लिया गया है। इसी कड़ी में जोन वन नेहरू नगर और जोन फोर वीर शिवाजी नगर खुर्सीपार में स्वास्थ्य शिविर लगाया गया है। यहाँ जिला स्वास्थ्य विभाग की टीम ने 110 व्यापारियों का स्वास्थ्य प्रशिक्षण और कोरोना जांच लिया। कलेक्टर डॉक्टर सर्वेश्वर नरेंद्र भूरे के आदेशानुसार निगम आयुक्त ऋतुराज रघुवंशी ने जोन आयुक्तों को अपने क्षेत्र के मार्केट में शिविर लगाकर अधिक से अधिक लोगों का कोरोना की जांच की व्यवस्था करने के निर्देश दिए हैं। प्राथमिकता के साथ ज्यादा संपर्क वाले व्यापारियों को चिन्हित करने को कहा है। आयुक्त के निर्देश के मुताबिक जोन वन के आयुक्त सुनील अग्रहरी ने जिला स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से आकाशगंगा सुपेला सब्जी मंडी में स्वास्थ्य जांच शिविर लगाया। यहां जिला स्वास्थ्य विभाग की टीम ने मजदूर, थोक और फुटकर सब्जी व्यापारी सहित कुल 80 लोगों का कोरोना की जांच के लिए सैंपल लिए हैं। इसी प्रकार से जोन फोर मछली मार्केट खुर्सीपार में 30 व्यापारियों की कोरोना जांच की गई है।
दुर्ग भिलाई से राजेंद्र गाड़े के साथ धनंजय वर्मा की रिपोर्ट। वहीं अब कोरोना को लेकर छत्तीसगढ़ के दुर्ग भिलाई से दूसरी खबर आ रही है, जहां पर छत्तीसगढ़ के दुर्ग भिलाई जिले में कोरोना के बचाव व नियंत्रण के लिए एक सप्ताह का पूर्ण लॉकडाउन किया गया है। लॉकडाउन की जमीनी स्थिति का जायजा लेने कलेक्टर डॉक्टर सर्वेश्वर नरेंद्र भूरे एवं एसपी प्रशांत ठाकुर ने फ्लैग मार्च किया। उन्होंने जिले के border check post Kumhari toll नाका व धमधा बॉर्डर पहुंचकर वास्तु स्थिति का जायजा लिया। बता दें कि कोरोना के संक्रमण को देखते हुए वे स्वयं कमान संभाले हुए हैं। चेक पोस्ट पर तैनात जवानों व अधिकारियों को सख्त हिदायत दी गई है कि लोगों के आवाजाही पूर्णतः प्रतिबंधित की गई, इसका पूर्ण पालन करें। अनावश्यक आने जाने वालों पर रोक लगाएं। जरूरी कार्य व किसी क्षेत्र में ड्यूटी पर आने जाने वाले लोगों के पास की चेकिंग करें। चार पहिया वाहन में आने जाने वाले लोगों की सरप्राइज जांच आवश्यक रूप से हो। कलेक्टर ने कहा कि लॉकडाउन के दौरान निर्देशित सभी नियमों का कड़ाई से पालन हो। छोटी सी चूक या लापरवाही से कोरोना संक्रमण को रोकने के उद्देश्य में बाधा पड़ सकती है। कुम्हारी टोल नाका के तीनों लेन पर जवानों को चेकिंग प्रक्रिया को जारी रखने को कहा। कलेक्टर एवं एसपी ने भिलाई नगर पुलिस अधीक्षक कार्यालय से फ्लैग मार्च करते हुए भिलाई से होते हुए मंगल भवन भिलाई मार्ग चरोदा निगम कार्यालय पहुंचे। इस दौरान लॉकडाउन की अवधि में निगम क्षेत्र में संचालित सभी प्रकार की व्यावसायिक प्रतिष्ठान को बंद रखने के लिए कहा गया। इसी के साथ ही ब्लड सैंपलिंग की जांच को बढ़ाने तथा अत्यधिक जनसमूह के संपर्क में आने वाले लोगों को लिए अनिवार्य जांच कराने के बारे में भी कहा गया। बता दें कि मंगल भवन भिलाई से होकर दल सिरसा चेक होकर कुम्हारी टोला नाका पहुंचा। यहां से मरमुंदा अहरीवारा होकर धमधा के बॉर्डर पर अवलोकन किया गया। लॉकडाउन के दूसरे दिन भी आज दुर्ग भिलाई सहित जिले के सभी दुकानें बंद मिली। इस तरह से लॉकडाउन का दूसरा दिन भी सफल रहा। दुर्ग भिलाई से राजेंद्र गाड़े के साथ धनंजय वर्मा की रिपोर्ट। वहीं अब अगली खबर की ओर रुख करते हैं, जहां पर छत्तीसगढ़ के दुर्ग भिलाई नगर पालिका निगम के जोन चार की टीम ने लॉकडाउन का उल्लंघन करने पर पावर हाउस के मेडिकल संचालक के खिलाफ दांडिक कार्यवाही की है। लक्ष्मी मेडिकल स्टोर के संचालक विनोद जगवानी के खिलाफ दस हजार रुपए दांडिक शुल्क वसूल लिया गया है। आपको बता दें कि जोन आयुक्त अमिताभ शर्मा ने मेडिकल संचालक को उनतीस जुलाई तक शाम पांच बजे तक मेडिकल को बंद करने की समझाइश दी थी। कलेक्टर डॉक्टर सर्वेश्वर नरेंद्र भूरे ने लॉकडाउन में निर्धारित समय तक मेडिकल सहित अन्य जरूरी सेवाओं से जुड़ी दुकानों को खोलने की छूट दी है। कलेक्टर के आदेश के मुताबिक लॉकडाउन में सुबह सात बजे से शाम पांच बजे तक मेडिकल खोलने की अनुमति है।
इसके बावजूद नंदिनी रोड स्थित लक्ष्मी मेडिकल रात आठ बजे तक खुला था। जोन चार के आयुक्त को इसकी सूचना मिली तो वह अपने अधिकारियों के साथ मौके पर पहुंचे और मेडिकल को बंद करवाया। मेडिकल संचालक जगवानी को निर्धारित समय में मेडिकल को बंद करने की समझाइश दी। बताते चले कि नगरपालिका निगम की टीम लॉकडाउन के दूसरे दिन भी मुस्तैद रही। अधिकारी कर्मचारी नियम का पालन कराने के लिए सुबह छह बजे से ही वार्डों का भ्रमण कर स्थिति का जायजा लिया। मॉर्निंग वॉक पर निकलने वाले कई लोगों को समझाइश देकर वापस घर भेज दिया गया। समझाइश के बाद भी कुछ लोग नहीं माने तो उन पर 16 लोगों के खिलाफ जुर्माना लगाया गया है। जोन क्रमांक एक की टीम ने तीन लोगों से 400 दांडिक शुल्क वसूल किया है। जोन क्रमांक पांच की टीम ने टाउनशिप क्षेत्र में तेरह लोगों से इक्कीस सौ रुपए अर्धदंड वसूल किया है। दुर्ग भिलाई से राजेंद्र गाड़े के साथ सुनील सोनी की रिपोर्ट। अब चलते हैं अगली खबर की ओर। छत्तीसगढ़ के दुर्ग भिलाई में निगम प्रशासन ने शहर के चौक चौराहों का सौंदर्यीकरण शुरू कर दिया है। सुपेला चौक स्थित वॉच टावर का सौंदर्यीकरण किया गया है। वॉच टावर को रंगीन रोप लाइट से सजाया गया है। रोप लाइट्स की जगमगाती रंगीन रोशनी से वॉच टावर सुंदर एवं आकर्षक भी लग रही है। महापौर व विधायक देवेंद्र यादव और निगम आयुक्त ऋतुराज रघुवंशी ने स्वच्छ भिलाई सुंदर भिलाई की परिकल्पना के अनुसार शहर के चौक चौराहों का सौंदर्यीकरण का निर्णय लिया है। योजना के मुताबिक सुपेला स्थित वॉच टावर और स्मारकों का मरम्मत करवाया गया है। उल्लेखनीय है कि शहर के व्यस्तम स्थल वाले सुपेला चौक पर स्थित घड़ी को सुधारण कराया गया है। सुपेला घड़ी चौक के नाम से पहचाने जाने वाला यह भिलाई का प्रमुख चौक है। यहाँ पर हजारों की संख्या में लोग दिन भर गुजरते हैं। यह चौक इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि यहाँ पर एक रास्ता राजधानी की तरफ तथा दूसरा रास्ता भिलाई स्टील प्लांट क्षेत्र की तरफ तथा तीसरा रास्ता अवंतीबाई चौक की तरफ एवं चौथा रास्ता दुर्ग एवं राजनांदगांव की तरफ जाता है। वॉच टावर की दीवारों का रंग रोगन करवाया जा चुका है। खिड़कियों के टूटी हुई शीशे ग्रेनाइट और पत्थर के स्थान पर नया लगवाया जा चुका है। घड़ी के खराब उपकरणों को निकालकर नए पुर्जे लगाए गए हैं। इससे टावर और घड़ी नए रूप में नजर आ रहे हैं, जो बहुत ही आकर्षक का केंद्र है। शहरवासियों के साथ नेशनल हाईवे पर गुजरने वाले राहगीरों को घड़ी सही समय का बोध करवा रही है। साथ ही रात्रि में भी यह बहुत ही आकर्षक लग रही है। दुर्ग भिलाई से राजेंद्र गाड़े के साथ धनंजय वर्मा की रिपोर्ट। अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ के जिला बलरामपुर के ग्राम पंचायत हरिगवा की, जहां पर लोग मूलभूत सुविधाओं से वंचित हैं, जिससे लोगों को परेशानी हो रही है। छत्तीसगढ़ के जिला बलरामपुर के ग्राम पंचायत हरिगरवा में मगरपारा से हरिगवा जाने वाले रास्ते के बीच में एक छोटी सी पुलिया का निर्माण किया गया था। इस पुलिया का निर्माण पंचायत के द्वारा बहुत पहले किया गया था, जो कि कुछ दिनों पहले भारी बारिश के कारण तेज बहाव से बह गया है, जिससे उस रास्ते से लोगों को आने जाने में बहुत भारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। इसी रास्ते से स्कूली छात्र एवं छात्राएं पढ़ाई करने के लिए जाती हैं। जब मीडिया के द्वारा इसके बारे में सरपंच से बात की गई तो सरपंच ने बताया कि जल्द से जल्द पुलिया निर्माण का कार्य पंचायत के माध्यम से करवा दिया जाएगा, जिससे लोगों को आने जाने में दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। बलरामपुर से अजय कुशवाहा की रिपोर्ट।
हरिगवा के सरपंच हैं।
जी हाँ।
जो आपके मंगरहर पारा मोहल्ला से आपका हरिगवा में जो शॉर्टकट रोड आता है, जो भूतपूर्व में पुलिया बना था, जो बह गया है अभी और आने जाने में लोगों को दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। आखिर ये पूरा मामला क्या है?
ये जो ग्राम पंचायत हरिगांव के मंगरहर और हरिगांव को जोड़ने वाला जो रोड है, अगले बार हमने बनवाया था उस रोड को, पूरा नहीं होने पाया। और जो पुलिया की बात है, पुलिया मैं अपने खेत में, कहना चाहिए मेरा ही खेत है, अब अपने पैसे से बनवाया था, जो ज़्यादा लंबा हो गया, पुराना हो गया और ज़्यादा बारिश होने के कारण वो बह गया। आज तत्काल बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा है। खासी तो यहाँ पर जो मंगरहर केनवारी से जो बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए, उनको ज़्यादा दिक्कत होगा, जिसके लिए मैं व्यवस्था करूँगा कि अभी तो पुलिया नहीं बन पाएगा, मैं प्रयास करूँगा कि कम से कम लकड़ी वगैरह करके बन जाए, जिसमें बच्चों को दिक्कत ना हो।
अभी जैसे देखिए राज्य सरकार ने गाइडलाइन जारी किया है कि बच्चों को स्कूल खुलेगा और बच्चे पढ़ने उसमें आते हैं और शॉर्टकट पड़ता है और दूसरा जो रास्ता है उसमें बच्चों को घुमावदार पड़ता है, ज़्यादा दूर पड़ता है, तो बच्चों को आने में थोड़ा दिक्कत होगी। तो इसके लिए आप कब तक मतलब ये सब सुविधा उपलब्ध हो जाएगा?
मैं प्रयास करूँगा कि जो लगभग दो किलोमीटर घूमना है, बच्चों के लिए ज़्यादा दिक्कत होगा, उसे मैं प्रयास करूँगा जितना जल्दी हो सके। स्कूल खुलने के पश्चात तो बहुत दूर गया, पर जैसे भी स्कूल खुलेगा उससे पहले कि मैं पूरा कर दूँ, ऐसा मेरा विचार है, मानना है।
अब चलते हैं अगली खबर की ओर। छत्तीसगढ़ राज्य सरकार के द्वारा लगाए गए पहले सख्त लॉकडाउन को सफल बनाने शासन प्रशासन ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। ऐसा ही एक नजारा छत्तीसगढ़ के नगर निगम रिसाली क्षेत्र के स्टेशन मरोदा क्षेत्र में लगने वाले बाजारों में देखने को मिला, जहां नगर निगम रिसाली के जवाबदार अधिकारी उस क्षेत्र में लगने वाले सब्जी बाजार एवं अन्य दुकानों के संचालकों को समझाइश दे रहे थे कि शासन प्रशासन द्वारा लॉकडाउन के दौरान दिए गए छूट के भीतर ही अपना व्यवसाय करें, साथ ही मास्क लगाएं और ग्राहकों से भी अधिकारियों ने मास्क पहनकर घर से बाहर निकलने की गुजारिश की है। ऐसे दुकानदार एवं ग्राहक ऐसे जो बगैर मास्क लगाए घर से बाहर निकलकर खरीदारी कर रहे थे, इनमें से कुछ पर कार्यवाही की गई एवं अन्य को सख्त समझाइश देकर छोड़ दिया गया।
दुर्ग भिलाई से राजेंद्र गाड़े के साथ सुनील सोनी की रिपोर्ट।
कलेक्टर दुर्ग आदरणीय भूरे साहब और निगम आयुक्त आदरणीय प्रकाश सर्वे साहब के नेतृत्व में हम लोग, हमारी टीम मड़ौदा टंकी, मड़ौदा स्टेशन और नेवई क्षेत्र में हम लोग भ्रमण कर रहे हैं। जितने मार्केट हैं उनको हमने व्यवस्थित किया है, 10 से 15 फीट की दूरी बनवाई है। सभी को हमने मास्क लगाने प्रेरित किया है। पूरे व्यापारी मास्क लगा करके ही कारोबार कर रहे हैं और जितने ग्राहक आ रहे हैं उनको भी हम प्रेरित कर रहे हैं कि वे मास्क लगाएं। और ऐसे लोग जिन्होंने मास्क नहीं लगाया, चाहे वो ग्राहक हो या व्यापारी हो, उन पर हमने अर्थदंड आरोपित किया है और उनसे हमने दांडिक शुल्क वसूल किया है। और नियम विरुद्ध दुकान खोले जाने पर एक व्यापारी के विरुद्ध हमने एक हज़ार रुपये का भी हमने अर्थदंड आरोपित किया है और वसूल किया है। इस प्रकार हम पूरे रिसाली निगम क्षेत्र में पूरे बाजार व्यवस्थित हो और शासन ने जो लॉकडाउन का निर्णय लिया है तो वो लॉकडाउन सफल हो। उस लॉकडाउन को सफल बनाने के लिए हमारी टीम पूरी सुबह से सुबह छः बजे से प्रयासरत है और हम इसमें सफल होते नजर आ रहे हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.